बिल्किस के गुनहगारों को माफी क्यों? रिहाई पर जावेद अख्तर ने पूछे सवाल। समाज को क्यों घेर रहे हैं जाने माने लेखक? बिलकिस बानो के दोषियों की रिहाई पर सियासत गर्मा गई है। एक के बाद एक लगातार बयानों का दौर जारी है, जहां एक ओर स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले की प्राचीर से पीएम मोदी ने महिलाओं के सम्मान की बात की थी, तो वहीं दूसरी ओर गुजरात में बिलकिस बानो के सामूहिक दुष्कर्म के 11 आरोपियों को राज्य सरकार ने माफी नीति के तहत जेल से रिहा कर दिया था। सबसे हैरतअंगेज बात तो ये रही कि जब वो सभी जेल से बाहर आए तो विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं ने फूल माला पहनाकर और मिठाई खिलाकर उनका स्वागत किया। इस प्रकरण का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ। अब एक तरफ भाजपा जो कि गुड गवर्नेंस की बात करती है और एक तरफ दुष्कर्म के आरोपियों का स्वागत होता है। जाहिर सी बात है, ये दोनों चीजें आपस में मेल तो नहीं खाती। इसीलिए विपक्षी दलों से लेकर अन्य तमाम लोगों ने इस पूरे मामले को लेकर सोशल मीडिया पर कड़ी प्रतिक्रिया देना शुरू कर दिया। टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा, नुसरत जहान और मिमी चक्रवर्ती के बाद बॉलीवुड के जाने माने फिल्म लेखक और अपनी बेबाकी के लिए मशहूर जावेद अख्तर ने ट्वीट कर गुजरात सरकार के इस फैसले पर अपनी आपत्ति जाहिर की है। उन्होंने सीधे शब्दों में सबके लिए समाज को ही दोषी ठहराया है। साथ ही समाज से सवाल भी पूछ डाला। उन्होंने लिखा कि 5 महीने की गर्भवती महिला के साथ जिन लोगों ने दुष्कर्म किया, उसके परिवार के 7 लोगों को मार डाला, जिसमें 3 साल की बेटी भी शामिल थी, उन लोगों को जेल से रिहा कर दिया गया, उनका स्वागत किया गया, उन्हें मिठाई खिलाई गई। हमारे समाज में वाकई कुछ बहुत बड़ी गड़बड़ी हो गई है, जिसके बारे में हमें सोचना चाहिए। वैसे आपको बता दें कि बिलकिस बानो और उनके परिवार के साथ ये घटना आज से 20 साल पहले 2002 में तब घटी थी जब गुजरात में दंगे हुए थे। इस मामले में 11 लोगों को गिरफ्तार किया गया। साल 2008 में सीबीआई की विशेष अदालत ने इन 11 दोषियों को आजीवन कारावास की सजा दे दी। बाद में मुंबई हाई कोर्ट ने भी इस फैसले को बरकरार रखा। 15 साल होने पर इन 11 में से एक ने माफी के लिए याचिका दायर की। कोर्ट ने इस मामले में गुजरात सरकार पर फैसला करने को कहा। राज्य सरकार ने एक कमेटी का गठन किया और सभी दोषियों को रिहा कर दिया। इस मामले पर खुद बिलकिस बानो ने कहा कि जिन लोगों ने मेरी जिंदगी तबाह कर दी, मेरे परिवार के साथ लोगों की हत्या कर दी, मेरी 3 साल की बेटी को हमेशा के लिए मुझसे दूर कर दिया, उन्हें सजा खत्म होने से पहले रिहा कर दिया गया। मैं बहुत दुखी हूं, मुझे गुस्सा आ रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि उनका न्याय प्रक्रिया पर से पूरी तरह से भरोसा उठ चुका है। ऐसी और भी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।